नमस्कार साथियों, मैं आलोक द्विवेदी SSC MAKER के इस परिवार पे आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। जैसा कि आप सभी को पता है, दो से तीन हमारी gk gs की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास चलती है जिसमें हम सभी एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस का डिस्कशन करते हैं। तो आज हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स होगा जिसका हम डीपली तरीके से एक्सप्लेनेशन करेंगे। तो आइए करते हैं अपनी क्लास का शुभारंभ। ये कुछ हमारे बैचेस चल रहे हैं साथियों, S M by Ajay sir आप प्ले स्टोर से ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और वहां से इन बैचेस को परचेस कर सकते हैं। तो आइए करते हैं अपनी क्लास का शुभारंभ। पहला क्वेश्चन है हमारा, देखिए पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित राज्यों में से निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य बांग्लादेश से अपनी सीमा नहीं बनाता? क्वेश्चन पढ़ लीजिए आप सबसे पहले, क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य बांग्लादेश से अपनी सीमा नहीं बनाता? ए ऑप्शन है असम, बी ऑप्शन है नागालैंड, सी ऑप्शन है मेघालय, सी ऑप्शन है मिजोरम। चार ऑप्शन है। आशा करता हूं आप सभी लोग इसका आंसर दे पाएंगे। ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, कल को आपके जो भी एग्जाम्स आने वाले अपकमिंग एग्जाम्स हैं, जैसे UP Police constable हो गया या फिर SSC gd हो गया, कुछ बच्चे यहां पर सीजीएल वाले भी बैठे होंगे, तो वहां भी एग्जाम पूछा जा सकता है। क्वेश्चन जो है उसमें कंफ्यूज ना होइएगा, नहीं इसमें लिखा नहीं बनाता है तो नहीं पूछा है। तो जहां तक आप सभी को पता होगा कि असम सीमा बनाता है बांग्लादेश, बांग्लादेश से असम सीमा बनाता है, बाकी नागालैंड नहीं बनाता है, नागालैंड नहीं बनाता है, मेघालय भी सीमा बनाता है और मिजोरम भी सीमा बनाता है। तो इसका आंसर क्या हो गया साथियों? इसका answer B option is correct, B option Nagaland इसका आंसर हो जाएगा, जिसकी सीमा म्यांमार से लगती है। किससे लगती है? म्यांमार से। नागालैंड की सीमा साथियों म्यांमार से लग सकती है, तो बी ऑप्शन इज करेक्ट। बाकी अगर हम बात करें मेघालय की, तो मेघालय की सीमा बांग्लादेश से लगती है, ये नोट कर लेंगे साथ साथ में, बांग्लादेश से मेघालय की सीमा लगती है। अगर हम बात करेंगे, अगर हम बात करेंगे मिजोरम की, तो इसकी सीमा म्यांमार, म्यांमार से भी लगती है और बांग्लादेश से भी लगती है, म्यांमार से भी लगती है और बांग्लादेश से भी लग सकती है। दो राज्यों से लग, दो देशों से लगती है, म्यांमार और बांग्लादेश से म्यांमार की सीमा। बाकी असम की अगर हम बात करें, असम के बारे में भी जानेंगे। असम की सीमा साथियों, असम की सीमा जो लगती है, असम यहां पर लिखेंगे असम, वो बांग्लादेश से लगती है, दो देशों से लगती है, बांग्लादेश और भूटान। बांग्लादेश से लगती है और भूटान से लगती है। बांग्लादेश और भूटान दो देश हैं जिनकी सीमा असम से लगती है, असम। तो इसका option A, B option is correct answer हो जाएगा, बी ऑप्शन असम से लगती है। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो हमारा क्या कह रहा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व के देशों में कौन सा स्थान है? यूपी पुलिस में कल को एग्जाम में पूछा जा सकता है ज्योग्राफी से कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व के देशों में कौन सा स्थान है, तो सातवां स्थान है। कौन सा स्थान है? सातवां स्थान है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सातवां। बत्तीस लाख कितना? बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, स्क्वायर किलोमीटर, कित दो सौ किलोमीटर क्षेत्रफल है भारत का, बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर भारत का कुल क्षेत्रफल है। तो सी ऑप्शन इज करेक्ट. सातवां है और 2.4 टोटल विश्व का भौगोलिक प्रतिशत जो भारत का है वो 2.4, 2.4 प्रतिशत है। पूरे विश्व का भारत का जो क्षेत्रफल है वो 2.4 प्रतिशत है। कितना है? 2.4। तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 3 क्या कह रहा है? ये कुछ स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन है, हो सकता है बिल्कुल सीजीएल के एग्जाम्स में आ जाएगा, यूपी पुलिस में ये मुश्किल है पूछा जाए, लेकिन कह नहीं सकते। अगर जीएस का लेवल थोड़ा सा आप करेंगे तो क्वेश्चन यूपी पुलिस में भी पूछा जा सकता है, लेकिन मुश्किल है। सीजीएल के दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर सीजीएल के बच्चे बैठे हुए हैं तो इस क्वेश्चन को जरूर देखें ध्यान से। निम्नलिखित कथनों में से भारत के बारे में सही है, सही उत्तर के चयन हेतु अधोलिखित कूट का उपयोग कीजिए। भारत विश्व का पांचवां बड़ा देश है, पहला ऑप्शन। दूसरा, स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल का लगभग 2.4% भारत भाग अधिकृत किए हुए है। और फिर समूचा भारत उष्ण कटिबंध में स्थित है। चौथा, बयासी डिग्री तीस डैश पूर्वी देशांतर का उपयोग भारतीय मानक समय रेखा को निर्धारित करने के लिए किया जाता है। यहां आप साथियों ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड का भी उपयोग कर सकते हैं, ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड का उपयोग भी कर सकते हैं। तो भारत विश्व का पांचवां बड़ा देश है, ये अभी नहीं कर, अभी हमने क्वेश्चन किया सातवां। भारत जो है विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। बाकी स्थल मंडल, मंडल के कुल क्षेत्रफल का लगभग 2.4% अधिकृत किए हुए, ये भी सही है। तो पहला, अ, दूसरा सही है, दूसरा सही है। बाकी तीसरा भारत उष्ण कटिबंध में स्थित है, ये गलत है, समूचा भारत उष्ण कटिबंध में स्थित नहीं है। फिर चौथा है बयासी डिग्री तीस डैश, जो कि पूर्वी देशांतर भारतीय मानक, मानक समय रेखा को जो मानक यामोत्तर रेखा भी इसको बोलते हैं, बयासी डिग्री तीस डैश मानक यामोत्तर रेखा भी इसको बोलते हैं। तो ये पूर्वी देशांतर का उपयोग मानक समय रेखा को निर्धारित के लिए किया जाता है, ये सही है। तो दूसरा और चौथा किसमें दिया रखा है? डी ऑप्शन में दिया रखा है। इसका answer D option is correct, D option हो जाएगा। जो इसको मानक यामोत्तर रेखा कहा जाता है, मानक यामोत्तर रेखा, मानक यामोत्तर रेखा किसको कहता है? बयासी डिग्री तीस डैश। और उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर, मिर्जापुर से गुजरती है ये मानक यामोत्तर रेखा। मिर्जापुर कहां से गुजरती है? मिर्जापुर। इंडियन स्टैंडर्ड टाइम कहां से गुजरता है? मिर्जापुर से गुजरता है। मानक समय रेखा इंडियन स्टैंडर्ड मिर्जापुर कहां है? उत्तर प्रदेश में है। तो इसका आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा। बाकी कितने प्रदेशों से होकर कर्क रेखा गुजरती है? कर्क रेखा क्वेश्चन नंबर 4 है, इसका आंसर आप लोग देंगे क्वेश्चन नंबर 4 का। कितने भारतीय प्रदेशों से कर्क रेखा गुजरती है? कितने भारतीय प्रदेशों से कर्क रेखा गुजरती है? Question number 4, question number 4 का आंसर दिए, through how many Indian states the Tropic of Cancer pass. 8 states हैं, कितनी है? 8 स्टेट से गुजरती है। जो कर्क रेखा है साथियों वो भारत के 8 स्टेट से गुजरती है। ट्रिक है गरम चाय पर टी, गरम चाय टी ऐसे लिख लीजिए, गरम चाय ऐसे चाय टी, इस तरीके से। तो यहां से आप मैक्सिमम चीजें समझ पाएंगे। गुजरात, क्या गुजरात हो गया। कितने स्टेट से गर्म, जैसे एक ट्रिक है यहां पर, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, त्रिपुरा, मिजोरम, पश्चिम बंगाल। कितने राज्यों से गुजरती है? आठ राज्यों से होकर गुजरती है। गुजरात लिख लेंगे यहां पर साथियों, आठों राज्य हम यहां पर लिख लेंगे, ट्रिक जरूर नोट करेंगे साथ में, आठों राज्यों के नाम लिखेंगे। पहला हो गया गुजरात, गुजरात से गुजरती है गर्म चाय पर, जी से गुजरात। फिर राजस्थान, राजस्थान से भी गुजरती है, राजस्थान, गुजरात, राजस्थान, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश से होकर गुजरती है। किससे? मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश से होकर गुजरती है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश। छत्तीसगढ़ से होकर गुजरती है, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ से होकर गुजरती है कर्क रेखा। तो कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार, चार हो गया, एक, दो, तीन और चार छत्तीसगढ़। फिर हो गया मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, फिर झारखंड, झारखंड से भी होकर गुजरती है झारखंड। ठीक है, अगर हम बात करेंगे, अगर आप हमसे पूछेंगे झारखंड के बाद पश्चिम बंगाल से भी होकर गुजरती है, पश्चिम बंगाल से होकर भी कर्क रेखा गुजरती है, पश्चिम बंगाल। अगर आप हमसे पूछेंगे त्रिपुरा, तो त्रिपुरा से भी होकर गुजरती है, त्रिपुरा से भी होकर गुजरती है कर्क रेखा। मिजोरम से भी होकर गुजरती है, त्रिपुरा से भी होकर गुजरती है, मिजोरम से भी होकर गुजरती है, त्रिपुरा और मिजोरम, जो कि अभी क्वेश्चन में आया था, त्रिपुरा की सीमा बांग्लादेश से लगती है। तो गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड पांचवा हो गया, छठा पश्चिम बंगाल हो गया, सातवां त्रिपुरा हो गया और आठवां मिजोरम। आठ राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। कल को आपके एग्जाम्स में दे देगा निम्न में से किस राज्य में से कर्क रेखा नहीं गुजरती है, और वहां ऑप्शन दे दिया जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। आठ स्टेट्स ऐसी हैं जिनसे कर्क रेखा गुजरती है। एट स्टेट्स हैं भारत की जहां से कर्क रेखा होकर गुजरती है। कर्क रेखा और मानक समय रेखा कहां पर एक दूसरे को काटती हैं? छत्तीसगढ़ में काटती हैं साथियों। कहां से काटती हैं? मानक समय रेखा। कल को अगर क्वेश्चन आ जाए मानक समय रेखा, मानक समय रेखा आप नोट करेंगे, मानक समय रेखा और मानक समय रेखा और दूसरी कौन सी? कर्क रेखा, दूसरे एक दूसरे को एक दूसरे को कहां काटती हैं? छत्तीसगढ़ में काटती हैं। मानक समय रेखा और कर्क रेखा एक दूसरे को कहां काटती हैं? छत्तीसगढ़ में काटती हैं। कहां? छत्तीसगढ़ में। दो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कल के आपके एग्जाम्स में, यूपी पुलिस में आज आ सकता है ज्योग्राफी से कि मानक समय रेखा और भारतीय कर्क रेखा एक दूसरे को कहां पर काटती हैं? तो छत्तीसगढ़ में काटती हैं। अब हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव, भारतीय मानक समय यामोत्तर रेखा नहीं गुजरती है। जो यामोत्तर रेखा है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम कहां से गुजरता है? मिर्जापुर से गुजरता है। मानक समय रेखा मिर्जापुर से, लेकिन यहां पूर्वचक नहीं गुजरता है। मानक समय की यामोत्तर नहीं गुजरती है। जो यामोत्तर रेखा बयासी डिग्री तीस डेज है, किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है?
तो आंध्र प्रदेश से भी होकर गुजरती है, ठीक है, छत्तीसगढ़ से भी होकर गुजरती है, उत्तर प्रदेश से भी होकर गुजरती है, लेकिन महाराष्ट्र से होकर नहीं गुजरती है, महाराष्ट्र से होकर नहीं गुजरती है, ओडिशा से भी होकर गुजरती है, मध्य प्रदेश से भी होकर गुजरती है, लेकिन इसे महाराष्ट्र दे रखा है। तो मानक समय रेखा जो मानक या समय की यामोत्तर रेखा नहीं गुजरती है, वो महाराष्ट्र से होकर नहीं गुजरती है। कहां से होकर नहीं गुजरती है? महाराष्ट्र से। बाकी हम आपको बता दें कहां कहां से गुजरती है, ओडिशा से गुजरती है, उत्तर प्रदेश से गुजरती है, छत्तीसगढ़ से गुजरती है, मध्य प्रदेश से गुजरती है, इन राज्यों से यामोत्तर रेखा गुजरती है। बयासी डिग्री तीस डैश पूर्वी को माना गया है मानक यामोत्तर रेखा, मानक यामोत्तर रेखा। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स। भारत का सुदूरस्थ दक्षिणी बिंदु है, दक्षिणी बिंदु तो इंदिरा पॉइंट, कौन सा इंदिरा पॉइंट है? दक्षिणी बिंदु। बाकी उत्तरी बिंदु की अगर हम बात करें, उत्तरी बिंदु की अगर हम बात करेंगे, नोट करेंगे साथ साथ में उत्तरी बिंदु। अगर साथियों आप हमसे पूछेंगे कि उत्तरी बिंदु कौन सा होगा, तो साथियों उत्तरी बिंदु अगर होगा इंदिरा कॉल, कौन सा? इंदिरा कॉल, जो अक्षय चिन्ह लद्दाख में है। कहां है? अक्षय चिन्ह लद्दाख। बाकी आप हमसे पूछेंगे, अगर साथियों आप हमसे पूछेंगे उत्तर पश्चिमी बिंदु, पश्चिमी बिंदु गुहार मोती, पश्चिमी बिंदु जो है वो गुहार मोती है, गुहार मोती पश्चिमी बिंदु। अगर आप हमसे पूछेंगे पूर्वी बिंदु, अगर साथियों आप हमसे पूछेंगे पूर्वी बिंदु कौन सी है? किबिथू, कौन सा? किबिथू। पूर्वी बिंदु जो है वो किबिथू है, कौन सा? किबिथू। लिखेंगे यहां पर किबिथू, कौन सा? किबिथू, किबिथू, पूर्वी बिंदु किबिथू, पूर्वी बिंदु कौन सा? किबिथू। ये कुछ पॉइंट है, जैसे उत्तरी बिंदु हो गया अक्षय चिन्ह में इंदिरा कॉल, और प, प, पश्चिमी बिंदु हो गया गुहार गुहार मोती, पूर्वी बिंदु होगा किबिथू, और दक्षिणी बिंदु होगा दक्षिणी बिंदु इंदिरा पॉइंट। पाक जल संधि किनके किनके बीच है? भारत और श्रीलंका को सेपरेट करती है पाक जल संधि, पाक जल संधि। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। असम की सीमा बांग्लादेश तथा भूटान से मिलती है, पश्चिम बंगाल बांग्लादेश तथा भूटान की, नेपाल तथा भूटान की सीमाओं से लगा हुआ है, मिजोरम बांग्लादेश तथा म्यांमार की सीमाओं से लगा हुआ है। ये जो है एबीसी नहीं होगा, यहां पर लिख लीजिए वन, टू और थ्री। ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूं, पहला और दूसरा और तीसरा सही है, पहला दूसरा तीसरा सही है, टाइपिंग एरर है यहां पे। फिर दूसरा होगा यहां पर, दूसरा ऑप्शन जो होगा वो बी ऑप्शन यहां पर लिखेंगे, पहला और दूसरा सही है, पहला और दूसरा सही है। सी ऑप्शन में यहां पर लिखेंगे, टाइपिंग एरर है यहां पर, सी ऑप्शन लिखेंगे, दूसरा और तीसरा सही है, और डी ऑप्शन लिखेंगे कोई सही नहीं है, नन, कोई सही नहीं है। तो इसमें साथियों अगर हम बात करेंगे असम, हम आप, हमने आपको बताया है असम की सीमा भूटान तथा बांग्लादेश से लगती है, यह सही है, ठीक है। असम की सीमा भूटान तथा बांग्लादेश से लगती है, यह सही है। पश्चिम बंगाल जो है वह भूटान तथा नेपाल की सीमाओं से लगा हुआ है, यह सही है। पश्चिम बंगाल भूटान नेपाल तथा बांग्लादेश से लगा हुआ है।
भूटान तथा नेपाल। और अगर मिजोरम की बात करें तो बांग्लादेश तथा म्यांमार की सीमाओं से लगा हुआ, यह भी सही है। तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं, तो इसका हो जाएगा। आजकल स्टेटमेंट वाइज भी क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है, हो सकता है कोई बड़ी बात नहीं, ये कल को यूपी पुलिस में पूछ ले, कोई बड़ी बात नहीं है। देखो जैसे आप सभी जानते हैं यूपी जीके में स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन आते हैं, यूपी जीके में जो कि है स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन आते हैं, तो कल का आपका अगर आपके एग्जाम्स में भी आ सकता है gk gs में क्वेश्चन, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, एक दो तीन, ठीक है, एक दो तीन, इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन इज करेक्ट, तीनों सही है। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर एट, किस भा-, किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विरुद्ध अनुनय विनय और विरोध की राजनीति का दोष लगाया? किसने, किसने लगाया था? तो बीजी तिलक, बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक ने लगाया था। अगर आप कहेंगे हमसे कि सुभाष चंद्र बोस, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की? सुभाष चंद्र बोस ने की। फॉरवर्ड ब्लॉक से संबंधित कौन है? सुभाष चंद्र ब्लॉक, सुभाष चंद्र बो-, बोस, Subhash Chandra Bose. Forward bloc, forward bloc की स्थापना किसने की? सुभाष चंद्र बोस ने की। कब? उन्नीस सौ उनतालीस में, ठीक है। अगर हम बात करेंगे एनी बेसेंट, इन्होंने क्या होम रूल लीग आयरलैंड की तर्ज पर भारत में होम रूल लीग की स्थापना की। बाकी एनी बेसेंट ने कलकत्ता में उन्नीस सौ सत्रह अधिवेशन की अध्यक्षता की। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। यहां पर नोट करेंगे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट कौन था? एनी बेसेंट। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। कौन थी? Annie Besant. बाकी होम रूल लीग आयरलैंड की तर्ज पर इन्होंने भारत में होम रूल लीग की स्थापना की आयरलैंड की तर्ज पर इन्होंने और बीजी तिलक ने। इनकी पुस्तक का क्या नाम है? गीता रहस्य। गीता रहस्य। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये इन्हीं का नारा है। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये इन्हीं का नारा है। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये इन्हीं का नारा है। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, बाल गंगाधर तिलक का ही नारा है। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, बाल गंगाधर तिलक किसका है? बाल गंगाधर तिलक जी का है। किसका है? बीजी तिलक जी का। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। तो इसका आंसर हो गया ए ऑप्शन। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव में सुभाष चंद्र बोस ने पट्टाभ सीतारमैया को पराजित किया था? किस अधिवेशन में, किस अधिवेशन में पराजित किया था?
किस अधिवेशन में पराजित किया था? देखो, हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? हरिपुरा अधिवेशन की इन्होंने की सुभाष चंद्र बोस ने। इसका आंसर हो गया त्रिपुरी अधिवेशन में, ठीक है। गांधी जी चाहते थे कि पट्टाभि सीतारमैया इस अधिवेशन की अध्यक्षता करें, लेकिन पुनः कौन चुने गए? सुभाष चंद्र बोस चुने गए। त्रिपुरी अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस को दोबारा अध्यक्ष चुना गया त्रिपुरी अधिवेशन में, लेकिन उन्होंने इस्तीफा दे दिया, कुछ विवाद हो गए थे जिसके चलते सुभाष चंद्र बोस जी ने इस्तीफा दे दिया और त्रिपुरी अधिवेशन में भी किसको चुन लिया गया अध्यक्ष? त्रिपुरी अधिवेशन में भी सुभाष चंद्र बोस। आ, आ, फिर इसके बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के अध्यक्ष बने। इन्होंने पट्टाभि सीतारमैया को हरा दिया था। ये दोबारा। बाकी लाहौर अधिवेशन जवाहरलाल नेहरू, लाहौर अधिवेशन जवाहरलाल नेहरू, लाहौर अधिवेशन से संबंधित कौन है? जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू। बदरुद्दीन तैयब जी, बदरुद्दीन तैयब जी ने मद्रास अधिवेशन की प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयब, जिन्होंने अठारह सौ सत्तासी में मद्रास अधिवेशन की अध्यक्षता की। मद्रास अधिवेशन की अध्यक्षता अठारह सौ सत्तासी में कितने किसने की थी? बदरुद्दीन तैयब जी, जो कि कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। तो इसका आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा, बी ऑप्शन। बाकी ये कुछ बैचेस चल रहे हैं। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर दस। बाल गंगाधर तिलक को किसने अशांति का जनक कहा? अशांति का जनक बाल गंगाधर तिलक को किसने कहा? क्वेश्चन कल को आपके एग्जाम से पूछा जा सकता है। बाल गंगाधर तिलक को किसने अशांति का जनक कहा था? ए ऑप्शन है लॉर्ड कर्जन, बी ऑप्शन है विंसेंट स्मिथ, सी ऑप्शन है बेलेंटाइन सिरोल, डी ऑप्शन है हेनरी कॉटन। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बेलेंटाइन सिरोल। बेलेंटाइन सिरोल ने कहा था बाल गंगाधर तिलक जी को अशांति का जनक। बाल गंगाधर तिलक जी को अशांति का जनक किसने कहा था? बेलेंटाइन सिरोल जी ने। किसने कहा था? बेलेंटाइन सिरोल। बाकी लॉर्ड कर्जन बंगाल विभाजन उन्नीस सौ पांच, लॉर्ड कर्जन किससे संबंधित है? बंगाल विभाजन से। बंगाल विभाजन, बंगाल विभाजन संबंधित कौन है? लॉर्ड कर्जन। बंगाल विभाजन लॉर्ड कर्जन संबंधित है, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें थी इस क्वेश्चन से रिलेटेड। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन। सुभाष चंद्र बोस का राजनीतिक गुरु कौन था? सुभाष चंद्र बोस का राजनीतिक गुरु कौन था? सुभाष चंद्र बोस का राजनीतिक गुरु कौन था? क्वेश्चन नंबर इलेवन, सुभाष चंद्र बोस जी का राजनीतिक गुरु कौन था? क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर दीजिए सभी लोग। क्वेश्चन नंबर इलेवन, सुभाष चंद्र बोस जी का राजनीतिक गुरु कौन था? सुभाष चंद्र बोस का राजनीतिक गुरु, क्वेश्चन नंबर इलेवन, क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर दीजिए सभी लोग। क्वेश्चन सबसे पहले पढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर इलेवन पढ़ेंगे ध्यान से कि सुभाष चंद्र बोस का राजनीतिक गुरु कौन था? सुभाष चंद्र बोस का राजनीतिक गुरु कौन था? सुभाष चंद्र बोस का राजनीतिक गुरु कौन था? ये सब लोग पढ़ेंगे क्वेश्चन, सभी लोग ये क्वेश्चन पढ़ेंगे। सुभाष चंद्र बोस का राजनीतिक गुरु, सुभाष चंद्र बोस का पॉलिटिकल गुरु कौन था? कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देंगे। सुभाष चंद्र बोस का राजनीतिक गुरु, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर करेंगे, कमेंट बॉक्स जल्दी।
जल्दी इसका आंसर करेंगे कमेंट बॉक्स में। सुभाष चंद्र बोस का राजनीतिक गुरु कौन था? Who was the political guru of Subhash Chandra Bose? Who was the political guru of Subhash Chandra Bose? इसका आंसर हो गया सी आर दास। कौन थे? चित्तरंजन दास। चित्तरंजन दास थे। बी ऑप्शन इज करेक्ट. क्या ऑप्शन होगा? B option is correct, Chittaranjan Das. बाकी स्वराज पार्टी की स्थापना इन्होंने की थी 1923 में। स्वराज पार्टी की स्थापना इन्होंने और मोतीलाल नेहरू जी ने, मोतीलाल नेहरू जी ने और इन्होंने, एक लोग और थे मोतीलाल नेहरू। कौन थे? मोतीलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू और थे स्वराज पार्टी, मोतीलाल नेहरू और, अ, सी आर दास को ये मानते थे। बीसी पाल ये गरम दल, बीसी पाल सी आर दास थे सुभाष चंद्र बोस के पॉलिटिकल गुरु। ठीक है, C R Das, B option is correct. तो अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 12। व्यक्तिगत सत्याग्रह के लिए विनोबा भावे को प्रथम सत्याग्रही चुना गया था। प्रथम सत्याग्रही कौन था? प्रथम सत्याग्रही कौन था? व्यक्तिगत, व्यक्तिगत सत्याग्रही के लिए प्रथम सत्याग्रह कौन था? प्रथम सत्याग्रही, प्रथम सत्याग्रही कौन था? विनोबा भावे। लेकिन कल को आपके एग्जाम्स में ये 20 बार पूछा जा चुका है प्रथम सत्याग्रही कौन था। अब क्वेश्चन चेंज हो रहा है, लेवल थोड़ा बढ़ रहा है जीके का, तो आप पूछ सकते हैं दूसरा कौन था, गांधी जी ने दूसरा किसको चुना था। प्रथम तो मतलब कई बार पूछा जा चुका है ना एग्जाम्स में, तो अब दूसरा पूछ सकते हैं। तो दूसरा कौन था? पंडित जवाहरलाल नेहरू। कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी भारत के प्रथम, प्रथम भारत, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल एवं अंतिम गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। सीआर फार्मूला किसने अपनाया था? सीआर फार्मूला चक्रवर्ती राजा गोपालाचारी ने अपनाया था। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी ने सीआर फार्मूला अपनाया था। बाकी अगर हम करें सरदार वल्लभ भाई पटेल, बारदोली सत्याग्रह से कौन संबंधित है? बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल। करमत दो ये किसका नारा? सरदार वल्लभ भाई पटेल। करमत दो किसका नारा? सरदार वल्लभ भाई पटेल। प्रांतीय समिति का अध्यक्ष कौन था? सरदार वल्लभ भाई पटेल। एकता दिवस किसके जन्म दिवस के रूप में मनाते हैं? सरदार वल्लभ भाई पटेल के। एकता दिवस हम किनके जन्म दिवस में, अ, के जन्म दिवस के रूप में मनाते हैं? सरदार वल्लभ भाई पटेल के। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 13। महात्मा गांधी द्वारा व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के लिए प्रथम सत्याग्रही, फिर देखो पूछा है, क्वेश्चन रिपीट हुआ है। महात्मा गांधी द्वारा व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के लिए प्रथम सत्याग्रही चुना गया था किसको? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर देंगे, क्वेश्चन नंबर 13 का आंसर देंगे कमेंट बॉक्स में। प्रथम सत्याग्रही किसको चुना गया था? क्वेश्चन नंबर 13 का आंसर कमेंट बॉक्स में एक बार, क्वेश्चन नंबर 13 का आंसर कमेंट बॉक्स में करेंगे। A option Jawaharlal Nehru, B option Sardar Patel, C option Sarojini Naidu, D option Vinoba Bhave. Comment box में आंसर करेंगे। प्रथम सत्याग्रही किसे चुना गया था महात्मा गांधी द्वारा? द्वितीय तो जवाहरलाल नेहरू थे, प्रथम कौन था? प्रथम कौन था? इसका आंसर बताइए। A option Jawaharlal Nehru, B option Sardar Patel, C option Sarojini Naidu, D option Vinoba Bhave. तो इसका आंसर हो गया विनोबा भावे, अभी हमने बताया। बाकी सरोजनी नायडू ने 1925 में कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की। 1925 में कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? सरोजनी नायडू ने। कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता सरोजनी नायडू। कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? सरोजनी नायडू ने। कानपुर, कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता, कांग्रेस का दो अधिवेशन हुआ था। प्रथम भारतीय महिला थी, प्रथम भारतीय महिला अगर पूछे तो सरोजनी नायडू कांग्रेस की प्रथम अध्यक्ष थी। अगर वैसे तो एनी बेसेंट कानपुर अधिवेशन की। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कराची अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। कराची अधिवेशन सरदार पटेल ने, एक सेकंड, कराची, कराची अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? सरदार पटेल ने। कराची अधिवेशन सरदार वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल कराची अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। किसने की? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कराची अधिवेशन की अध्यक्षता की। अगर आप हमसे पूछेंगे जवाहरलाल नेहरू ने, तो इन्होंने लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता की। लाहौर अधिवेशन सरदार वल्लभ भाई जवाहरलाल नेहरू ने लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता की। तो इसका आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 14, भारतीय मुसलमानों के पृथक राज्य के लिए पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? ए ऑप्शन सर मोहम्मद इकबाल, इनका नारा कौन सा था? सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा। सर आगा खां, एम ए जिन्ना या चौधरी रहमत अली खां एवं उनके मित्र। ये क्वेश्चन उन लोगों के लिए बहुत कठिन है। अब कई लोग इसका आंसर करके क्या आएंगे? इसका आंसर करके आएंगे सी ऑप्शन मोहम्मद अली जिन्ना, लेकिन नहीं, उन्होंने पृथक निर्वाचन की मांग जरूर की थी, लेकिन सर्वप्रथम जो आ, पाकिस्तान शब्द का प्रयोग किया था वो चौधरी रहमत अली ने किया था। किसने? चौधरी रहमत अली एवं उनके मित्र। बाकी मुस्लिम सर आगा खान, मुस्लिम लीग, सलीमुल्लाह सर, सर, संगा, सर आगा खान ने मुस्लिम लीग का गठन किया था 1906 में। किसने? मुस्लिम लीग अली ने। बाकी सीमांत गांधी के नाम से किन्हें जा, किन्हें जाना जाता है? अब्दुल गफ्फार खान, अब्दुल गफ्फार खान को, ठीक है, सीमांत गांधी के नाम से। अब हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर 15, लास्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 15। निम्नलिखित में से वह कौन व्यक्ति था जिसने विदेश में गणतंत्रात्मक सरकार की स्थापना की थी? गणतंत्रात्मक स्थापना किसने की थी? महेंद्र प्रताप जी ने की थी। इंडियन स्ट्रगल पुस्तक किसकी है? इंडियन स्ट्रगल ये पुस्तक किसकी है? सुभाष चंद्र बोस की है। इंडियन स्ट्रगल पुस्तक किसकी है? सुभाष चंद्र बोस की। किसकी है? इंडियन स्ट्रगल सुभाष चंद्र बोस की। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की? सुभाष चंद्र बोस ने। हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? सुभाष चंद्र बोस ने। हरिपुरा अधिवेशन सुभाष चंद्र बोस, हरिपुरा अधिवेशन सुभाष चंद्र बोस। हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? सुभाष चंद्र बोस ने की। हरिपुरा अधिवेशन सुभाष चंद्र बोस ने। ये कुछ इंपॉर्टेंट 15 क्वेश्चंस थे जो कि हमारे एग्जाम से एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन थे। पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चन आपके एग्जाम से पूछे जा सकते हैं, ठीक है। पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चन में से सारे क्वेश्चंस हैं जो कि एग्जाम ओरिएंटेड है। इनमें से कोई भी क्वेश्चन कल को यूपी पुलिस में पूछा जा सकता है, कोई भी क्वेश्चन यूपी पुलिस में पूछा जा सकता है, SSC gd में पूछा जा सकता है। सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, उन्हीं का संकलन है। तो आज की बात हम लोग यहीं पर रखेंगे, आगे की बात हम कल की क्लास में करेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
एवं SSC MAKER परिवार पे हमेशा जुड़े रहें हमेशा, और क्लास को सब, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें एक प्यारा सा, ठीक है साथियों। बाकी आप लोग क्लास को शेयर जरूर करिएगा, क्लास को शेयर जरूर करिएगा। तो आज की बात हम लोग यहीं पर रखेंगे। सभी को हर हर महादेव, जय श्री राम।